तो आज हम आपको दिखाने वाला है कुछ ऐसा सी जो भी है अब आपको आने वाला है और अब आपको आने वाला है और अब आपको आपको तो यह कुछ हमारा कॉलीडोर का व्यू है हां से जो दिखाई दे रहा है और कॉलीडोर से भी हमारे जो व्यूज हैं वो कुछ इस्ता है यह पीछेगाई वोईस आप लोग लिनूर कर दीजिएगा यह दर दिखाई देता है वह एक नारिक्रीड बन ल अब यह चोड़ देना बट है और यह दिखना है यह मल्ग की लिफ्ट से अभी बारिश रहते हैं इसलिए गल्डव को पढ़ा है सारा इसारा चलीए अपको आपको दे चलते हैं अपने अपने फ्लैट में अंदर की तरफ और अपको चलते हैं कि कैसा च्या सीन है वहां का अचली चलते हैं अंतर है यह पहला देते हैं और गेट ऑटमेटिक खुल गया तो खुलते हैं तो पहलते हैं तो पहला पास में एक रूम आजाता है इसकी लाइट खराब हो रखे तो एक टंपरेली लाइट जोंशूट के लिए अपना यूज़ करते हैं यूजवली वह ल बदो यूज़ अनल येए पर गाइट आ गाज्वल जो के हम खेलते हैं और यूज़ ट्राइपोर जो का चूट करते हैं और यह माह, मैं यह माई लाइट्स लाइटिंग सिस्टम से बाग की जो यूज़ करते हूं सब इसमे रखो बहुत हम चैलेंज बगर करते हैं तो उसके लिए उसके लिए हमारे कैम रिग लाइट्स यूप इस बाप्स बगरा सब इसके मितर रखा हुआ बंदो जावए और यह एक कटेज और वह श्रूब है हमारे रूम में यह बहुत है अब ही थोड़ा गंदा हो रहा बैटे करना अब लोग तो यह है और अब कर देते हैं इसकी लाइट्स में अब चलते हैं आपको लेकर हम लाक्स तक की तरफ यह लाइट कर देते हैं पंद विजली बचाओ और यह यह मेरा computer system है हमारा dining room drawing room है जहां पर हम सारे बैटके chill करते हैं यह आपको लग रहा है मैं chill करते हैं यह इसकी keyboard है यह mouse है यह UPS है यह वोरा system है हमारा और यह sofa वगरा है हमारे laptop वगर यहां पर रखे हुए हैं यह चोटी सा system है जो कि हम बहुत कम यूज करते हैं यह फिर आज फ्रिज फ्रिज गंदर क्या क्या है वह एज यूजर डेलियर सामान जो हम रखते हैं यह हमारा पूछ अगर आजाता है और यह है अपना किशिद थोड़ा फैला हुआ है इसको इग्णोर करना दो अना यह कुछ रैक्स है नीचे के तरफ जोपी ती हुई है यह बालकनी का यह बालकनी है हमारी इतनी बड़ी है इसको आप वाशिंग मशीन रख सकते होगा एक्स्टा जारवीज रख सकते हुए जैसे मैंने वहां पर वह फ्रिज का डबाया वो रखा हुआ है यह सब कर सकते हो आप लोग और यह बेने जुप हार से बालकनी है आपको यह वाली बा एंज्यादा विव यहां का नव बहुत ज्यादा मस्त लगता है मेरेको व्यू यह तरंगा लगा या नुदु हमारी बालकनी तो बहां पर अपर अमने फिर अज्गा लगाया हुआ है अब मैं आपको ले करके चलता हूं ने नेक्स्ट रूम की तरफ तो गाइस यह हमारा नेक्स्ट रूम यह देखिए है यह बाड़ा मेरा यह कलमरा है और इधर भी बालकनी है और यह देखिया और इसके अंदर भी सिसा है यह देखिए और यह यह यहां की बालकनी है और यह बालकनी के अंदर कौन है यह हमारे योगरेस भाई है हेलो करो श्ष नहीं करेंगा यह फेस रिविल नहीं करते है अपना से लोग चलते हैं नेक्स्ट आप चलते हैं हम यह हमारा थड रो में क्योंकि यह जो फ्लाट है यह थ्री भी एच के है ठीक है तो लाइट समकर यह यह बैड है थोड़ा बिकरा हुआ है यह इस रूम की बालकनी है और यह बोश्रूम है इसके अंदर भी हमें सीसा मिल जाएगा यह दो इसका सेसा सब ज़्यादा क्लीन रहता क्योंकि हम इस बोश्रूम को यूज नहीं करते हैं चीक है एक नहीं होता है पीचे कर स्टप तो यह था बागे चलते हैं यह समेंद्र एक अलमारी मिल जाती है हमको और यह बालकनी थोड़ी कंडी रहती है क्योंकि हाँ पर सड़ा के कबुत्र बगेरा बैठ जाते हैं यह व्यू है हमारे बालकनी से ठीक है तो बहुत ही मस्त प्यारा सब गया है वहां पर एक अंटी अधर एक्सराइज करें लगों दो बंटे से तमने उनको देख रहा हूं कि एक्सराइज यह करे जा रही है है तो जा है यह था हमारा जो पूरा फ्लैट था इसका टूर अगर आपको अमारा यह प्लैट पसंद आ हो और आपको भी लिए ना चांटे बगे इस प्लैट तो ह यह था हूं किया है